तो concept है यहाँ पर back office और data entry के बारे में कि exactly back office और data entry का काम होता क्या है so यहाँ पर थोड़ा सा difference है क्योंकि actual में data entry is not a back office लेकिन back office में data entry का काम हो सकता है अभी थोड़ा सा यहाँ पर हम बात को check करते हैं कि अगर कोई company हो जहाँ पर किसी company को documents verification का काम करना और उसके बाद उसको लगता हो कि exactly यह document verified है और उसको आगे process करना हो तो legally उनको कुछ form भरने पड़ते हैं जैसे कि पूरी details, आधार card, pen card, residential address, और रिसे सारी चाज़ है so यहाँ पर data entry का काम आ जाता है कि इस तो बहुत सारे back office ऐसे है जो data entry पर भी काम करते है so data entry के लिए specially अलग से field है क्योंकि यहाँ पर अलग से job profile भी क्योंकि back office में जाते हो सिधा आप directly data entry में काम कर सकते हो लेकिन back office में भी कोई ऐसे sector से जहाँ पर data entry का काम होता है so हो सकता है कि कोई back office अपना data entry का काम किसी other department को handle करे लेकिन max करके ऐसा होता नहीं क्योंकि जितना भी back office का काम होता है वह company खुद होके वह काम handle कर लेते हाला कि उसके लिए कुछ लोग आलग होंगी जिनकी typing speed या फिर जो कुछ भी quality है वह है लेकिन फिर भी back office में data entry का काम होता है गाइस तो यहाँ पर मुझे comment मिली थी कि exactly back office में data entry का काम कैसे होता है क्योंकि back office में आपको book type करने के लिए अगर कोई legal information complete है और उसके बाद उसका documentation करना है तो उसके लिए आपको वहाँ पर टाइपिंग की जरूरत या फिर working की जरूरत होती है वहाँ पर आपको data entry का काम लग सकता है वीडियो आपको पसंद आया होगा कुछ query comment doubts regarding same guys तो बेशक्स आप मुझे comment करके पूछ सकते